तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे यहां के सिखावाटी के पॉम्चे और चुनरी जो अभी लेटेस्ट कलेक्शन आया हुआ है और मैंने मंगवाया अपने लिए तो सबसे पहले मैं आपको पॉम्चा दिखाऊंगी इसमें तीन कलर का पॉम्चा आई है रेड यलो और ग्रीन कलर का है तो मैंने इसको पूरा तयार करवा लिया है तो मैंने इस पर ये बेल लगवाई है बॉर्डर पर सबसे पहले मैं आपको खोल के पूरा पॉम्चा दिख पॉम्चे के खासिट इह होती है कि बीच में चान्द होते है, गोड़े में ही चलता है इसका सारा वर्क तो यह देखेए बीच में इस ग्रीन कलर का गोला है घाम धिया हुआ और यॉलो का चांद और उस पे इस बीच में यह देखिए इसका पोत बहुती मिया पोत है और बहुती अच्छा लग रहा है यह देखिए बहुती मिया मिया पोत है यह जो इस पर डिजाइन बने होती है इसको पोत बोलते है तो यह पोत देखिए बहुती मिया है और इसमें मोर है चिडिया और मोरों का पुरक्त है यह द यहां पर हाड़शेप दे दिल का और यहां पर मूर के पंख दे दिये दोनों तरफ से तो बहुत ही अच्छा बना रख़ा है पूरा और यह तीन इसके यहीं है यह कोणे में सारे में यही है और यह इसके बेल है यह देखिए और यह बूटी है बूटी आपने देखी लियोगी और तो गाइज यह पोत मेरे पढ़ाया पट्टी दोनों चीज आती है यह पूरा रेडी हुआ है तीन अजार रुपे में तो यह था मेरा पॉम्चा इसको पॉम्चा बोलते हैं यह इसका यह सिर पर ओड़ने वाला यह वाला साइड होता इतना ही होता इसके शर पर ओड़ने के लिए ठीक है तो अब मैं आपको अपनी चूनडी दिखाते हूं इसको साइड में रख ज़िए जो अभी लेटेस्ट चूनडी चल रही है जो हमारी सेखावाटी में वो यह व कसा कि यह देखिए तोlem को पोलता है चूणरी क्या होता है कि पूरा एक ही कलर यह होती यह अदो drought बैसे चूणरी पूरी एक-जाइस ही होती है और देखिए इसका भी बारीकी से काम किया गया है बहुत यह अच्छा काम किया देखिए यहां पर कमल की डिजाइन देखने के लिए मिलेगी आपको अभी लेटेस्ट बूटी चल रही है, वही है, कुछ हटके वरकेस पे, एक तरफ से यह देखिए, सीक्वेंस का भी वरकेस के अंदर, और यह जो आपको कलर्फूल है, यह दिख रहे हैं, यह उन से पनीवी दिजाइन है, और यह गोटे से भी दिजाइन है, बहुत ही प्यार यह देखिए, यह देखिए, इसमें कलर्फूल हाथी, और फूल बने हैं, तो दोस्तों, यह मेरा पूत पड़ा था 21,00 का, और जो इस पे यह गोटा है, यह गोटा पड़ा था मेरा 11,00 का, तो मेरी यह पूरी चुन्ड़ी हो गई, तो अगर आप लोगो को पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और पूरा सुपोर्ट बनाए रखे और कमेंट में बताईए कि मैं आगे आपके लिए क्या वीडियो बना के लाओ तो थैंक यू